आप सभी का स्वागात है सक्सेस की 98 में एक ब्रेकिंग न्यूस निकल कर आप सभी के सामने अभी आ रहा है कि जिनका भी एक्जाम था बहुत कॉमेंट्स आ रहा था भर भर कर कि भईया मेरा 22 मार्च को 23 मार्च को 27 मार्च को एक्जाम है आप सभी को पता है COVID-19 यानि क्रोणा वाइरस के बज़े से भईया मेरा एक्जाम होगा की नहीं होगा मेरे सीटी में बहुत ज़्यादा अलर्ट है बिहार में उत्तर परदेश में पच्छिम बंगाल में इवन के रला में स्कूल कॉले सिनेमा घर सभी बंग कर दिया गया सरकार बहुत अलर्ट है इस चीज को लेकर तो बहुत ज़्याद पूछ रहे थे कि भईया बहुत जगा सेंटर ओपे नहीं है तो मेरा आने वाला एक्जाम होगा की नहीं होगा तो अब भी बस थोड़े देर पहले SAC के द्वारा ओफिसियल नोटिफिकेशन जो है वो रिलिस कर दिया गया है आप सभी जा कर ना जितने भी मेरे भाई बेन है मैं भी उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा और वीडियो के इंड में उस नोटिफिकेशन का जो कटिंग है लगा दूँगा आप सभी पढ़ लेना नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाएगा SAC.NIC.IN पर अब भी थोड़े दिर पहले ये रिलीस किया गया है कि आज 19 तारिक यानि 20 मार्च यानि कल से जो है जितना भी एक्जाम है वो आपका नहीं होगा ये किलियर कर दिया गया है तो आप बिलकुल टिंसन मत लेना सभी को जिनका भी देखो एक सेयर आप सभी कर दीजिएगा क्योंकि लाखो आपके तरफ बहुत सारे छात्रे जो है जिनको नहीं पता है जो गाओं में हैं जिनको नहीं पता है सब सोच रहे मेरा कल एक्जाम है कितने सारे इस्टुएंट होंगे जो एड्मिर कार्ड डेडी कर रही है फोटो चिपका लिए होंगे बहुत जो रेडी है उनको कम से कम अभी एक्जाम से चल घंटे पहले ये ओफिसियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है तो आपका बहुत बड़ा फर्ज बनता है कि कम से कम उनको शेयर कर दो जिनका इक्जाम कल है तो किलिएर नोटिफिकेशन में में इइंसन किया गया है बी समार्ट से आपका इक्जाम नहीं है इतना बड़ा आप सभी को पता है कितना बड़ा केस है कुणा वाइरस हाला कि अगर मैं इसको देखू तो उतना बड़ा है नहीं लेकिन प्राब्लम क्या है न कि अगर मालो अगर जो वाइरस फैल रहा है इससे बड़े बड़े वाइरस आए और गए लेकिन अगर आप देखोगे मलेरिया से, एट से, टीवी से तो या फिर अभी इबोला आया था बहुत दिन पहले आपका अफरिका में तो अगर उनसे कम पेयर किया जाए तो देख रिस ही हो जो है न वो बहुत कम है बहुत कम है तीन से चार पटसेंट लोग ही मर रहे है जो इसके चपेत में है लेकिन ये भारेस डेंजर क्यों बन गया है इसलिए बन गया है क्योंकि आप जहां भी बैटे हैं न ये भारेस इतने तैजी से फैल रहा है लोगों के बीच में और इतना ज़्यादा डेंजरेस सिच्वेशन बन चुका है आज की डेट में आप इस से अनुमान लगा लो आप सभी इस चीज़ से अनुमान लगा लो ये कितना डेंजरेस बन चुका है कि जितने भी बड़ी बड़ी कंपनी है उसको बंद कर दिया गया है और स्टाप लोगों को बोल दिया गया है, आप सभी जो है, वो home यानि घर से बैठ कर काम करिए, अपने company, अपने इंडिया का सबसे बड़ा company, example ले लो TCS, TCS जो है, वो बोल दिया है, अपने स्टाप लोगों को घर में बैठ कर आप सभी काम करिए, office आने की जरूवत नहीं ह क्योंकि लोगों से, जो बिमारी है वो फैल रहा है, तो बहुत सेफ रही है, सेंटाइजर का इस्तेमाल करिए, market में नहीं मिल रहा है, कोई बात नहीं, अभी लोग ना हवा बना दिया है, सेंटाइजर कुछ नहीं है, साबून से ही normal हाथ दो, कोई problem नहीं है, और घर में र सबी को, एक सुझाओ देदू, कि जो भी मालो घर में रासन उगारा खरी लीजिगे एक मेने का, क्योंकि जिस तरह economic दिन पर दिन गिर रहा है, जिस तरह, अभी market में, देखो, प्रस्नली बोड़ आँ, इस वीडियो को share कर दीजिगा आप सबी, देखो, मैं कोई hyper situation create करना न क्योंकि अभी जिस तरह economic गिर रहा है, दाम बढ़ेगा, और अभी तामिल नाडू के किरला के, जो health minister उनके द्वारा भी कहना था, कि जो cases है, हमारे state में बहुत जादा data बढ़ सकता है, तो हाँ भाई, जिनको भी अगर doubt है, अपने उपर कि मुझे ऐसा बिमारी है, अब direct doctor से information करो, कोई मरने वाली बात नहीं है कि आपका देथ हो जाएगा, कोई tension नहीं है, बहुत सारे cases, बहुत मतलब बहुत सारे cases recover किये जा चुके है, ठीक है, अब जिनको सर्दी भुखार भी वो भी समझने है कि मुझे हो गया, ऐसा कोई बात नहीं है, आप doctor से consult करो, अगर doubt आता भी है तो, क्योंकि आप यह याद रखना, आपके साथ साथ आपके परिवार को भी पकड़ सकता है, पूरी महलों को पकड़ सकता है, doubt आता तो doctor से consult करिये आप सभी, ठीक है, और डरो तो बिलकुल नहीं, इस चीज को लेकर, कोई tension नहीं है, बाकी आपको मैंने जो बो एक्जाम कैंसल कर दिया गया है, सारा एक्जाम कैंसल कर दिया गया है, सभी को आप सभी ये news बता देना, बहुत important news है, और safety आप सभी अपने पास रखो, और एक मौका है, अब जिनका एक्जाम हो चुका है, उनको तो बहुत दुस्सा आ रहा होगा, कि हम लोगों का एक्ज सिफ्ट का एक्जाम नहीं हो रहा है, उनको ज़्यादा टाइम मिल रहा है, तो देखो ऐसा बात नहीं है, आप एक बार एक ऐसा इंसान, ऐसा human being सोचो, कि safety कितना जरूरी है, सेसी को तो पहले ये step लेना चाहिए था, ये थोड़ा पासिल्टी भी हो गया है, अगर आप बो देखो तो राम बार हो गया आप सभी के लिए, जो कल मैंने बताया था, अभी तो जिनका एक्जाम कैंसल हुआ है, उनके लिए तो मानलो, संजीनी बोटी मिल गया है, ऐसा मानलो, मैंने खल भी बता दिया था, कि CGL के जितने पेपर आए हैं, CPO के जितने पेपर आए हैं, और SAC का, CHSL का, लास्ट एक से दो साल का, काफी है, एनफ है, प्रिवियस एर पेपर सॉल्फ कर लो, एक एक क्वेस्सेन, एक क्वेस्सेन जो है, उसके उपर से बन रहा है, तो कल का वीडियो तो बहुत लोग देखे हैं, और अनलाइस भी कर पा रहा हैं, बिल्कुल सही ब बोल रहा है, तो अभी तो वो एक्जाम पॉस्पॉंड होने के वजह से, अभी वो यहां पर डिरेट कुछ पढ़ेंगे, कि भाईया बिल्कुल सही बोल रहा है, तो इनके साथ थोड़ा सा इनको एक्वांटेज मिल गया है, और बेसिक एडिया भी मिल चुका है, पेपर कि किस टाइप का आ रहा है, किस टाइप का नहीं आ रहा है, तो यहां पर बोल सकते हैं, हल्का सा एन्वांटेज है, इनकोंपारिजन टू वो स्टुडेंट, जिनका एक्जाम पॉस्पॉंड हुआ है, लेकिन ऐसा यूमन बिंग अगर आप सोचोगे, तो यह होना बहुत जर हो रहा होगा, एक बायोमेट्रिक हटाने से इस बायरस से बचा नहीं जास तकता, फिर आप सोचो, स्टुडेंट इतना गलत इस्टेप लिया, अगर आप ऐसा सोचोगी स्टुडेंट, आप मालनो सर, स्टुडेंट बोला, फर्स दिन और सिकेंड दे, आपका बायोमेट्र नहीं होगा, ठीक है, नहीं होगा सर, कोई बात नहीं, लेकिन जो इस्टुडेंट माउस पकड रहे हैं, उसके बात कोई और आ रहा है, वो भी पकड रहा है, उसके बात, तो ये सब चीज ऐसे सी अपने दिमाग में नहीं रखा, रखा ही नहीं, तो अगर क्या बोलू, पा क्योंकि बड़े-बड़े management वहाँ पर बैठे हुए, decide कर रहे हैं, maybe, I hope, सभी safe रहेंगे, अपने परिवार का खयाल रखें, खासकर अपने मम्मी पापा का, क्योंकि यहाँ पर जो corona virus ने, covid-19 है न, वो सबसे ज़्यादा जो attack कर रहे हैं, वो या तु बच्चों को, या जिनक हैं, उस label पर आ चुके हैं, उस तरह से आप जागुरुक है, social media के बलबूते पर, कि आप उस safety को अपना सकते हैं, यही ने कि आप भी यह सब चीज़ भूल कर, likely लेकर phone चला रहे हैं, बस मस्ती कर रहे हैं, आपका responsibility बनता है, कि अपने परिवार में सभी का खयाल आप रखे हलका साथ चुक बहुत भारी पढ़ सकता है, ठीक है, तो safe रहेगा, अपने खयाल लखेगा, अपने परिवार का खयाल लखेगा, और साथ साथ अपने मम्मी और पापा का, और सभी को बता दीजिएगा, आप सभी कि exam जो है, वो postpone हो चुका है, जी भी student, कल exam देने जा रहे बोल दीजिएगा, कल exam नहीं है, आप सभी का घर में बैठ कर और जितना effort लगा सकते हैं, जितना मैनत कर सकते हैं, उतना जान लगा दो, और कभी भी को notification आएगा, और SEC को लेकर, या NTPC को लेकर, किसी भी exam को लेकर, तो मैं सबसे जल्दी, सबसे पहले आप सभी को inform करता हू तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा, notification के bell को दबा दीजिएगा, ताकि आप सभी का exam आप अच्छे से देपाओ, और एक सिकायत आप सभी का दोते नीं से ये चल रहा है, कि भाईया, December का PDF आप सभी ने अभी तर नहीं दिया, हर एक मन्त का मिल गया, December का PDF आपको थोड़े देर बा best of luck, अच्छे से रहेगा, अपने सासत, अपने परिवार का खहल लखेगा, official notification है, जूट नहीं बोलता हूँ मैं कभी, success की 98 पर किसी भी चीज को लेकर, railway, SEC, bank हो, या फिर अगर आपको लगता है कि भाईया जूट बोल रहे हैं, तो आपको मैं इस notification का जो link है, इस video के description box में डाल दूँगा, या ssc.nick.in पर जाकर आप सभी भी check कर सकते हैं, ठीक है, चलिए,